अर कर इसलाम कबूल जोकरी ये एलान करूं मैं कर ले बंदी चुपाने बाधिशां हरकिस नहीं डरूं मैं अर कर इसलाम कबूल जोकरी ये एलान करूं मैं कर ले बंदी चुपाने बाधिशां हरकिस नहीं डरूं मैं अर इसलाम कबूल जोकरी ये एलान करूं मैं बचकानी हट मत ठाने अरी बचकानी हट मत ठाने नहीं पहत घनी पच्च ताबे सिंगनी की जाई कोगी दड़ भमकी दे डर पावे चंदर मासा यो चहरा तेरा चंदर मासा हो चहरा तेरा मेरे जगर न खावे जाने ना अनजाम दूस्ट बारूद मैं आग लगावे एक पल मैं अभी मान तेरा हर एक पल मैं अभी मान तेरा मिल्टी मैं मिला थरू मैं कर इसलाम कबूल जोकरी खरत यो ऐलान करू मैं कर ले बंद जुपान पाधिशा और भिज़िने ही करू मैं कर इसलाम कबूल जोकरी खरत यो ऐलान करू मैं बाई संदीब जी हमारी इस दोचस मिलागनी पर दोशारों के सोड़ों पे से माल सम्माल करते हैं बार बार धन्यवाद बास्ता सलामत मैं आपको ये समझाना चाहती हूँ कि आप अपनी हद में रहिए आप एक राजा हैं आपको ये सब बाती अच्छी स्चोभा नहीं देती सुझे भी ये पता नहीं है कि एक बार अगर तु इसलाम कबूल कर लेगी तो पागल दिन में रात में ता जिंदगी हजारों दास दासियां तेरे नीचे रहेंगी किसी चीज का टोटा नहीं रहेगा मुझे के ओई चीज भी नहीं चाहिए माल खजाने की चावी तेरे पास रहेगी वार मोज आ जागी तरी मोज तु इने ले उस मोज को बाभुजी हमारे दीपचं सर्पन साहब जो हमारी पमार खाप है पाल है उसके अद्यक्ष भी है हमारी सरागनी पर सो रुपे से मान सम्मान करते हैं धन्यवाद शेले अ मेरे गड़ का पहले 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 करते हैं यह रूंक के ते यूं मुझ से पहना ऋ- पहना और तो यूbaren पहले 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 बुरका पहने थाटते रहिये जी भर लाड नदाओं मैं दुनिया की हर चीज पिकाओं ना होती ये समझाओं मैं जगे नसीब तेरा महलों की अरब एगम तुझा पनाओं मैं घम की ओर लोब लालच मैं कभी ना धर्म डिखाओं मैं अमर मिसाल बना दूगी मैं अमर मिसाल बना दूगी चले जीओ चाहे मरूं मैं कर इसलाम कबूल जोकरी ये एला करूं मैं कर ले बंद जबान बात शाह अर बिस नहीं करूं मैं कर इसलाम कबूल जोकरी आपका आदेश हो आपका आदेश हो तुम मैं समझा के देख लूँ एक कंत मिले जाओंगा इस ऐसी तूशन दोंगा ऐसी इसकी दमाग में पढ़ाई भर दोंगा जो आपको पर लेगा अगर तु मेरे नस्दीक पिया है ना कितनी देर मैं समझा देगा अजूर 57 मिट में समझा दूंगा 27 में कई काम होता है मेरा तू 57 मिट में तु मुझे समझाएगा अरे मुझे तेरे उपर हसी आती है क्यों क्यों समझा गा तु यहां से निकलजा चुप-चूप नई तो तुझे भी मार दूंगी कि मुझे ऐसी मस समाझे के मैं तेरी धंकियों से तरचाऊंगी या बाच्छा नहीं हाट प्यार से समझागा तो है पुरी बाद समें ये तू मेरा अरे ये तू मेरा हुकम समझ ले करना मैं भरियाद नहीं फीर हकीकति फासी चड़ गया चाह तुझको वो याद नहीं इतनी सजा मिलेगी तुझको और तिसकी कोई प्याद नहीं अधरमया के घुटने टेके हिंदो की मरियाद नहीं हिंदो की मरियाद नहीं सीता जी की दाल सबा मैं सीता जी की दाल सबा मैं अब भूंकार परो मैं कर इसलाम कबूल चोकरी एलान करों में कर ले बंद चुपान बाद शाह हर गिज नहीं डरों में कर इसलाम कबूल चोकरी आदर ने लखी राम सरपन साव सोलंकी साव खेडली से पहले भी पुरुषकार दिया और फिर से सो रुपे इस रागनी पे दे रे ए लड़की ए लड़की बहुत क्रोधी राजा है ये तुझे मारतेगा तरी चांद चली जाएगी एक बार सिर्फ बादशा को बढ़ाएगा फैसला कर मेरी बात मानती है या नहीं मानती हो मेरी बात मानती है या नहीं मानती हो मेरी बात मानती है या नहीं मानती उठो मुसल्मा इस लड़की को उठो मुसल्मा इस छोरी को जिन्दी तुरंद चला दो मैं कायर का मैं कायर का खूनी नगी जो दंकी देडर पादो ये बाद सहा का हुकम ना माने अब इसको मज़ा चखा दो मेरा परण हिमाले जैसा चाहे कोई सजा दो राम किसन नर्देब सत्के राम किसन नर्देब सत्के चुल चुल शब्द धरो में अरे इसलान कमूल छोपरी ये एलान करू में करले बंद चुपाने पाद शाह हर किसन नहीं तरू में नगरी नगरी द्वाले द्वाले उन्डूरे सावरिया पीया पीया रटते रटते बीतिरे ओ मारिया नगरी नगरी द्वाले द्वाले उन्डूरे सावरिया पात बताने बुढिया दिल की बात बताने बुढिया अरक्यों आशू भर लाई सूरज मल महराज आज मैं शर्ण तुम्हारी आई अर दिल की बात बताने बुढिया क्यों आशू भर लाई सूरज मल महराज आज मैं शर्ण तुम्हारी आई सूरच मल महाराज आज में सर तुम्हारी आई एरे मुखते बात लिकड़ती कोई ना के पड़ी मुसीबत भारी दुखिया की फरियादी सुनो ओ राजा छतर धारी कुझे नेरे यहाँ इनसाफ मिलेगा खोल बता दे सारी बच्ती हो महाराज बचा दे लुटती लाज हमारी किसकी हिमत अरे मेरे होते तुखिया पीर सनाई ओ चाटों के सरताज कोम पे गोर मुसीबत आई जाटों के सरताज कोम पे गोर मुसीबत आई ही राजा सुरजमल मैं आप कभा कहानी सुनना चाहती हो जो किसी गैर की नहीं मेरी बेटी की कहानी है वो मेरी बेटी चंदनकोर जिसको दिल्ली के राजा उस एहमाशा ने जिस पर बहुत सुलुम किये अरे जल करके मर गई जाते जाते एक संदेश आपके लिए छोड़ करके गई जिसने मुझे कहा कि मा जा करके क्या देना उस राजा सुरजमल से और किस तरह से बता सुढ़िए महराज मेरी बात को सुरजमल महराज आजे सुरजमल महराज आजे दुखिया की सुनो कहानी साफ बता दे मत हिच के तेरी क्यों आख्या में पानी इक लोती मेरी बेटी बै कर गई मुगल मन मानी अरे कौन मुगल किसने छेडी बता तेरी बेटी स्यानी हो कौन मुगल किसने छेडी बता तेरी बेटी जानी लाल की लेके बीच में बेटी जिंदी दई जलाई अरे सुनके तेरी बात गात में मेरा होती नहीं समाई सुनके तेरी बात गात मेरा होती नहीं समाई हे महराज मेरी बेटी चंदन कोर का केवल इतना जुर्म था कि उसने इसलाम धर्म को कुबोल करने से मना कर दिया बस इसी बात पर उस राजा ने मेरी बेटी को जिंदा जला दिया हे महराज आपके सामने हाँ चोड़ कर ये तु अपनी पूरी बात कहे मैं पूरी बात सुनना चाहता सुनिए मेरी बात नहीं इसलाम को बोल किया मेरी बेटी जल के मर गी धन हो चंदन को रेला डिली अपना नाम अमर कर गी मरती हुई मेरी बेटी बोज तीरी सिर पैधर गी क्या कह दी थी अन्त समय पे तु बत लाते क्यों डर गी मेरी मोत का बत ला लेले वो सूरज मल बल जाई अरे एहमद साथो मजा चका दू दिया मूझणा हाथ फिराई घटना से ही बता दी ही राजने अब अखत्यार तुम्हारे एहमद साथ तुझे दंड मिलेगा तेरी करनी का ओ एहमद साथ त्यारे जुग जुग जीवों सूरज मल ओ जाट भरत पुरियारे मेरे सिपाईयों के दिली मैं अब पीतेंगे से करे अजेर ही अब तलक रियासते जाटों की बति लाई अर नर्देव पेनी बाल करे जार आई नई कवताई अर दिल की ओबात पताते पुरिया तो आसु भर लाई सूरज मल महराज आज में शरन तुम्हारी आई हो सूरज मल महराज आज में शरन तुम्हारी आई अरे चलियो ऐ सूरज नर्बंका पल में जन कर लई से ना त्यार चलियो ऐ सूरज नर्बंका पल में जन कर लई दे ना त्यार ये रह सब र्याशित ते सलहा मिलाई और इखटे करे बीर बलताई अरे तिल्नी पे करिया चड़ाई यो दाहे पूरे साथ हजाई यो दाहे पूरे साथ हजाई चलियो सूरज नर्बंका पल में जन कर लई जना त्यार कायथ गोला ने तोप चलाई अरे किले की कई बुर्ज तोप लगा दी तिल्ली के किले पे कई बुर्ज अरे कायथ गोला ने तोप चलाई और किले की कई बुर्ज तोप लगाई ये रे कायो दुस्मन घबराई मन में नो कर लई हा सोच बजाई चलियो सूरज नर्बंका पल में जन कर लई से ना त्यार पहले दिन की जो लडाई हुई थी सरदारो इत्यास गवा है पहले दिन की लडाई में सूपड़ा साप कर दिया था गेट बंद करके तमाम मुगल दर्बाजा बंद करके अंदर चले जाते हैं साम का वक्त था लडाई सांत हो गई महराज भेस वदल के घूमते थे जानकारी प्राप्त करते थे जुटाते थे लेकिन घटना घट गई और हमारे साथ वो क्या हुआ कि हमें तो अपनों ने लूटा गेरों में कहां दम था और किस्ती वहां डूबी जहां पानीत कर्म था हिंदू कौम के लोगों क्या घटना घटती है अरे महराज गूम रहे भेस छुपाएके और पुर्भिया ने दियो भेद बताएके रे पुर्भिया ने दियो भेद बताएके रे चौन एक लोग घरबाएके सीने में कर दई गोली पार क्याने के लोग घरबाएके सीने में कर दई गोली पार सूरे सूर जनर बनका जल मैं जनकर नहीं से ना त्यारे और लंबी है नरदेब कहानी ये रराम किसल नहीं जाय बखाली अर किसोरी कह छतरानी बदलोल है बेता बीर जवार सूरज नर बनका बल मैं जनकर नहीं से ना त्यारे मेरे महरवानों क्या घटना घटती है जब महराज मारे गए लाज को लाया गया अंतिम संसकार गोबर धनिमे किया गया और किसोरी जिसको संता नहीं थी दूसरी जोनकी महराज सूरज मलकी रानी थी उसको साथ में लेकर के धरम का और उसका नाम था उसको साथ में लेकर के जैपुर पहुंची जहाँ जभार सिंग रहता था और जभार सिंग से न्यू कहने लगी अरे पीरते कही कि सोरी बेटा तू रखियो मेरी लाजे पीर ते कहें के सोरी, बेता तू रख्यों मेरी लादे अरे पिता की तू ही लाज बचावे, रानी ने एक ही सब्द कहा, सुनना सर्दारों अरे पिता की तू ही लाज बचावे, रे पाग दिली मेरे ठोकर खावे, रे पाग दिली मेरे ठोकर खावे अरे मोई सबरन आवे, धीर तो बचावा धू कैसे आज अरे मोई सबरन आवे, धीर तो बचावा तू कैसे आज चीर ते कहें के सोरी, बेता मेरे तू ही ल 1957 अरे मुगलन ने ऐसो मचा चखा दे और याद यह दूद छटी को और लगी मेरी आगे बुझा दे हिंदू करेंगे तो पेनाज और लगी मेरी आगे बुझा दे हिंदू करेंगे तो पेनाज ओ फीर ते कहें इक सोरी बेटा तू रप्यों मेरी लाज अरे काल बनके बेटा अर्यों और दुष्ट की छाती पैचड़ दयों और काल बनके बेटा अर्यों एरे दुष्ट की छाती पैचड़ दयों तर जीत के दिली आयों खुष्ट के दिली आयों जीत के दिली आयों खुष्ट होंगे दूरज मल महराज फीर ते कहें के सोरी बेटा तू रप्यों मेरी लाज फीर ते कहें के सोरी बेटा तू रप्यों मेरी लाज अरे चाट की कोम सदा खासन में और भरत पुर लिख जाए इतहासों में और पास उठ जाए लासन में जब ही सुध रिंगे धों के बाद राज़े पेजाए लासन में जब ही सुध रेंगे धों के बाद वीरते कहें एक सोरी बेता तू रख्यों मेरी लाद जब हीरते कहें कि सोरी बेता तू रख्यों मेरी लाद जब ही सुध रख्यों मेरी लाद